नमस्कार मित्रों, मैं Neeraj Saxena, physics faculty. Last lecture में अपन ने प्रतिरोध व प्रतिरोधकता पर ताप का प्रभाव पढ़ा और एक अन्य टॉपिक अतिचालकता पढ़ा। प्रतिरोध व प्रतिरोधकता पर ताप का प्रभाव एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन वाले बच्चों को तो सभी टॉपिक पढ़ने, लेकिन ये वीडियो वह बच्चे भी देख रहे हैं जो ट्वेल्थ रनिंग यानी ट्वेल्थ को में अपीयर हैं, ठीक है सब। तो सब मैंने आपको बताया था कि ताप के प्रभाव वाले टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, तो या तो टॉपिक आ सकता है, टॉपिक में मैंने आपको विशेष रूप से बता दिया चालक पर ताप का प्रभाव या धातु पर ताप का प्रभाव, ध्यान रखिए, या उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल क्रिएट हो सकता है। तो हमने सब जो ताप के प्रभाव के दो फॉर्मूले दर्शाए थे कल, एक तो था R2 is equal to R one one plus alpha T two minus T one. इस फॉर्मूले में T1 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध R1 और T2 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध R2 था। एक और फॉर्मूला था, वो था RT बराबर R0 one plus alpha T। Second वाला फॉर्मूले का यूज आप तब कर पाओगे जब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध दे रखा हो। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध आर जीरो है और किसी ताप टी डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध आर टी है। दोनों फॉर्मूले एक ही, दोनों ताप के प्रभाव के फॉर्मूले हैं, ठीक है। तो स्वाभाविक है कि टॉपिक हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल में ज्यादा से ज्यादा क्या पूछेगा, या तो ताप देकर प्रतिरोध पूछ लेगा, या ताप पूछ लेगा, या इसके अलावा अल्फा पूछ लेगा। तो इसमें सब दो तीन संभावनाएं बनती, इससे मैं दो तीन आपको इसके सैंपल न्यूमेरिकल दे देता हूं जो एनसीईआरटी से ही रिलेटेड हैं, ठीक है सब। तो सब अब अपन ताप के प्रभाव के न्यूमेरिकल लेते हैं, है ना। पहला न्यूमेरिकल इसमें आ रहा है 27 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध 100 ओम है, तो वह ताप बताओ जबकि प्रतिरोध 117 ओम हो जाए, अल्फा का मान 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस फोर प्रति डिग्री सेंटीग्रेड है। तो सब पहला ताप तो इसने बताया T1 ये 27 डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर सर? इस पर अपने को प्रतिरोध बता दिया 100 ओम। अब ये कह रहा है वह ताप T2 बताइए जिस पर प्रतिरोध कितना हो जाए, 117 ओम हो जाए, जबकि अल्फा की वैल्यू इसने दे रखी है 1.7 इंटू टेन की पावर माइनस फोर प्रति डिग्री सेंटीग्रेड। ये सब न्यूमेरिकल का अरेंजमेंट है जो अपने को दे रखा है, उसकी बारे में बात कर रहे हैं। स्वाभाविक है अब इस समय ये फॉर्मूला आपके काम का है। अपने को टेम्परेचर बताना है तो आप वो फॉर्मूला उठा लो, R2 बराबर R1 one plus alpha T2 minus T1। इसमें जब आप T2 minus T1 को आइसोलेट करोगे तो ये इस फॉर्म में आ जाएगा R2 minus R1 upon R1 alpha. इसी से लिखा है, इसी को सेपरेशन करोगे तो T2 minus T1 का ये वैल्यू आएगा, यानी T2 minus T1 R2 117 R1 100 upon 100 value of alpha 1.7 into ten की पावर माइनस फोर। T1 का वैल्यू अपन बाद में रख देंगे, T2 minus T1 is equal to, ऊपर तो आपका बचता है 17, यहां अपन देखें तो 1.7 और ये 10 की पावर 2, इसको मर्ज कर दे इसमें तो माइनस टू रह जाएगी, ये सब 10 है ना, नीचे 10 की पावर माइनस टू है, ऊपर जाती है पावर तो हो जाएगा 1000, मतलब 10 की पावर 3। अब सब क्योंकि T1 की वैल्यू दिखाई रखी है तो क्योंकि T2 minus what is the value of T1 27 degree centigrade is equal to 1000, इसलिए T2 is equal to हो जाएगा 1027 डिग्री सेंटीग्रेड। तो सब इसने सीधा सीधा अपन से क्वेश्चन किया था कि सब 27 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध 100 ओम है, वह ताप बताओ जिस पर प्रतिरोध 117 ओम हो जाए। अल्फा की वैल्यू इसने दे रखी है, है ना। अब देखो क्वेश्चन में वेरिएशन हो सकते हैं, जैसे साहब वह ताप बताओ जिस पर प्रतिरोध 10% बढ़ जाए, या वह ताप बताओ जिस पर प्रतिशत प्रतिरोध 10% घट जाए। तो कहने का मतलब सवाल प्रतिशत की फॉर्म में भी दिया जा सकता है, लेकिन फिलहाल जो चीज है वो आपको दिखा दी गई है। ठीक है साहब। अब सेकंड क्वेश्चन है ना, फर्स्ट क्वेश्चन ले लिया अपन ने। सेकंड क्वेश्चन अपना है 27.5 डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध 2.1 ओम है, जबकि 100 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर रेजिस्टेंस 2.7 ओम है। तो क्या क्या दे रखा है सब अब इस नेक्स्ट क्वेश्चन में, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन में दे रखा है टेम्परेचर 27.5 डिग्री सेंटीग्रेड, इस पर अपने को रेजिस्टेंस इसने बताया है 2.1 ohm. Clear sir? Temperature 100 degree centigrade, इस पर ये रेजिस्टेंस कहता है R2 is equal to two point, sorry, R2 is equal to 2.7 ohm. स्वाभाविक है T1 दे दिया, T2 दे दिया, R1 दे दिया, R2 दे दिया, अल्फा ही पूछेगा तो ये पूछ भी यही रहा है। प्रतिरोध ताप गुणांक का मान बताइए, है ना, अल्फा बताइए। ठीक है सब, अल्फा कैलकुलेट करना है। फॉर्मूला मैं शुरू में लिख ही चुका हूं, R2 is equal to R one, one plus alpha T two minus T one. Clear sir? अब इससे आप अल्फा को सेपरेट करोगे तो अल्फा बराबर ये आएगा R two minus R one upon R one T two minus T one, है ना। अभी जैसे आपने पिछला सेपरेशन देखा ही होगा, पिछले सेपरेशन में आप यहां से देख लो, मैं अल्फा इधर ले गया तो ये T two minus T one उधर शिफ्ट हो गया, है ना। तो लास्ट सेपरेशन में यही चीज है, उससे भी हम जान सकते हैं। वैल्यू पुट करो सब, अल्फा आर टू यानी 2.7, आर वन यानी 2.1, आर वन अगेन ये 2.1 and T two minus T one, T two hundred है और टी वन 27.5 है, है ना, पर डिग्री सेंटीग्रेड आएगा। क्लियर? इसको सब कैलकुलेट कर देते हैं। ज्यादा मैं आपको कह दिया कि क्विक कैलकुलेशन पॉसिबल नहीं हो पाती कई बार, तो मैं जहां तक हो रही है वहां तक करके दिखाता हूं आपको। ये सब 0.6 है ना, ये 2.1 क्लियर। इधर देखें अपन तो ये आता है 72.5। अब ये मेरे हिसाब से आता है जो मैं क्विकली कर रहा हूं, है ना, आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा कितना आ रहा है, है ना। तो ये आ रहा है 72.5। पॉइंट थ्री से अगर कैंसिल करें तो ये सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी वन है, सिक्स अपॉइंट ट्वेंटी वन है तो थ्री से ये टू बार और थ्री से ये सेवन टाइम्स, यानी ये अपने पास बचता है टू अपॉन, पावर वगैरह नहीं बच रही है ना, two upon seven into seventy two point five. अब इसको कैलकुलेट करना है, ये कैलकुलेट करोगे भाई, कैलकुलेशन में कहीं भी कोई मिस्टेक हो वो आपको चेक करना है। मेरा काम है आपको फॉर्मूले का सुझाव देना और संबंधित बात करना, बाकी तो मैंने ये सब आपको रख के दिखाई दिया। तो अब सब आप इसको कैलकुलेट करेंगे, जो भी वैल्यू होगी वो किसकी आ जाएगी, सब अल्फा की वैल्यू। तो इसको मैं कैलकुलेशन को यहीं छोड़ देता हूं, है ना। ये कैलकुलेशन आप कर लोगे। ये सब प्रतिरोध के सवाल का दूसरा प्रकार या ये दूसरा तरीका अपन ने दिया प्रतिरोध के सवाल का, है ना। अब आ जाइए सब एक सवाल और, है ना, छोटा सा सवाल, प्रतिरोध के लिमिटेड ही सवाल हमें लेने हैं, वो ही अपन ले रहे हैं। ये सब छोटा सा सवाल है, किस ताप पर तांबा यानी कॉपर का प्रतिरोध उसी के शून्य डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध का दो गुना हो जाएगा, जबकि alpha is equal to four into ten की पावर माइनस थ्री पर डिग्री सेंटीग्रेड, है ना। बात को सुन ले सब ध्यान से। ये कह रहा है वह ताप बताओ, यानी किस ताप पर कॉपर का प्रतिरोध शून्य डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर उसी के प्रतिरोध का दुगना हो जाए, है ना। वह ताप आपको बताना, जबकि अल्फा बराबर ये दे रखा है। तो सब यदि वह ताप कितना मान लूं मैं, टी डिग्री सेंटीग्रेड है, यदि टी डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध आरटी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध का क्या हो जाता है, दुगना हो जाता है, ऐसा अपन ने मान लिया। मैंने आपको दोनों फॉर्मूले दर्शाई रखे हैं। अब ये फॉर्मूला आपके काम आएगा, क्योंकि इसने क्या पूछा, वह ताप बताओ जिस पर प्रतिरोध आरटी शून्य डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध आर जीरो का दुगना हो। तो मैंने इस क्वेश्चन में यही मेंशन किया कि टी डिग्री सेंटीग्रेड वह ताप है जिस पर प्रतिरोध आरटी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर प्रतिरोध का दुगना। अब आरटी की जगह कितना लिख दो, टू आर जीरो है, इधर R zero one plus alpha T, ये सब आर जीरो वाला फॉर्मूला यहाँ काम आ गया। तो कहने का मतलब अपने पास दो फॉर्मूले हैं। अब डिपेंड करता है, अगर ये इस टाइप के सवाल आते हैं छोटे तो इसमें आर जीरो वाला आ जाएगा, या जीरो डिग्री पे दे रखा है तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं। अदरवाइज अल्टीमेट फॉर्मूला ये तो है ही सही है ना, clear. R zero cancel by R zero, यानी अल्फा टी, और ये वन टू में से सब्ट्रैक्ट होगा तो two minus one is equal to one, यानी टी बराबर, सॉरी अपने को टेम्परेचर पूछा है, यानी T is equal to one upon alpha, one upon alpha, तो वैल्यू ऑफ अल्फा कितना दे रखा है अपने को, ये दे रखा है, तो टी ये टेन की पावर माइनस थ्री को ऊपर ले जाओ, थाउजेंड अपॉन फोर यानी 250 डिग्री सेंटीग्रेड। 250 डिग्री सेंटीग्रेड वह ताप है जिस पर तांबे का प्रतिरोध उसी के शून्य डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध का दुगना हो जाएगा। तो सब ताप का प्रभाव, ये तीसरा फेज था प्रतिरोध का, है ना। आर बराबर V upon I, that is Ohm's law. R बराबर M L upon N E square A tau bar tau, ये बेसिक। आर बराबर रो एल अपॉन ए, इस पर न्यूमेरिकल किया, इसको फर्स्ट फेज कहा। इसके बाद कलर कोडिंग वगैरह, अनोमीय ओमीय परिपथ वगैरह, इसको सेकंड फेज कहा। फिर थर्ड फेज अपन ने कहा ताप के प्रभाव को, क्लियर। अब सब प्रतिरोध से संबंधित बातों को थोड़ा सा विराम दिया जाएगा, क्योंकि सेल पढ़ना है, सेल पढ़ने के बाद प्रतिरोध पढ़ेंगे तो कंप्लीट सर्किट हमारे काबू में होगा। या फिर अपन देख लेते हैं कि पहले प्रतिरोध पढ़े, सेल बाद में पढ़ लें, ये डिसीजन लेना मेरा काम है। लेकिन मैं ये चाहता हूं कि सेल वगैरह कंप्लीट करके फिर वापस रेजिस्टेंस की तरफ आए, यानी प्रतिरोध की तरफ चलें। वो ठीक है, वो डिसाइड कर लेंगे, लेकिन अभी फिलहाल हम प्रतिरोध को तीन फेज में रोक रहे हैं। प्रतिरोध अभी खत्म नहीं हुआ, प्रतिरोध से संबंधित बातें तो अभी जारी रहेंगी, है ना। बस ये है कि हमने प्रतिरोध को अभी विराम दे दिया है।
अब प्रतिरोध को विराम देकर ऐसे छोटे छोटे दो टॉपिक हैं जो कहीं भी एडजस्ट नहीं हो सकते थे, उनको अपन अब डाल रहे हैं। एक तो विद्युत ऊर्जा और एक विद्युत शक्ति। ये टॉपिक यहां इतने काम नहीं आते, ये टॉपिक लास्ट प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर वगैरह में जरूरत पड़ेगी। लेकिन ऐसे समझो आप कि जब हम विद्युत धारा पढ़ते हैं तो विद्युत धारा पढ़ने के बाद विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव भी पढ़ना पड़ता है, ये केमिस्ट्री में शिफ्ट हो गया। विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव भी पढ़ना पड़ता है, वो मैं अभी आपको पढ़ाने वाला हूं, जो पढ़ाने जा रहा हूं वो विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव ही है। तीसरा पढ़ना पड़ता है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, तो अगले चैप्टर का नाम विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव है। तो सर विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव, अब ये एक छोटा सा सेगमेंट लिया जा रहा है प्रतिरोध को विराम देकर, है ना। तो सब अब आ जाओ विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव, है ना। लंबा चौड़ा काम नहीं है, छोटा सा काम है। उष्मीय प्रभाव, इसके अंतर्गत दो टॉपिक लिए जाएंगे, है ना। तो सब विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव, इसमें पहला टॉपिक, पहला टॉपिक है साहब विद्युत ऊर्जा। क्लियर? किसे कहते हैं विद्युत ऊर्जा? तो किसी परिपथ या चालक में धारा प्रवाहित करने के लिए या धारा के प्रवाह को बनाए रखने के लिए ऊर्जा स्रोत जैसे बैटरी द्वारा किए गए कार्य को विद्युत ऊर्जा कहते हैं। एक बार और परिभाषा समझ लीजिए। विद्युत परिपथ या किसी चालक में धारा प्रवाहित करने के लिए या धारा के प्रवाह को बनाए रखने के लिए स्रोत जैसे सेल, बैटरी आदि द्वारा किए गए कार्य को विद्युत ऊर्जा कहते हैं। तो कहने का मतलब हमें सेल या ऊर्जा स्रोत द्वारा किए गए कार्य की गणना करनी है, उस कार्य को ही क्या कहते हैं? विद्युत ऊर्जा। चलो सब, ये एक चालक है जिसमें अपन ने बिंदु ए व बी के मध्य प्रतिरोध दिखा दिया आर। प्रतिरोध के सिरों पर विभवांतर है कैपिटल वी और वी विभवांतर पर प्रवाहित धारा आई है। तो सब कैपिटल आर प्रतिरोध के सिरों पर वी विभवांतर पर आई धारा प्रवाहित करने के लिए यदि स्रोत स्मॉल टी समय में आवेश क्यू प्रवाहित करता है तो स्रोत द्वारा किया गया कार्य, स्रोत द्वारा कार्य यानी इसी को कहते हैं विद्युत ऊर्जा, है ना। W बराबर ये हो गया सब, W बराबर QV। मैंने आपसे कह रखा है कि कार्य की गणना इस चैप्टर में जब भी की जाएगी वह विभव विभवांतर के सूत्र से ही की जाएगी। तो आप बिल्कुल क्लियर रहें, W अपॉन Q बराबर V, तो W बराबर QV। अब सब क्योंकि Q बराबर अपन लिख सकते हैं I इंटू टी, I बराबर Q अपॉन T होता है, है ना, तो Q बराबर मैंने लिख दिया I इंटू टी। इसलिए विद्युत ऊर्जा W is equal to Q की जगह I T रख दो तो ये आ गया VIT। ये सब विद्युत ऊर्जा, या यूँ कह दो कि चालक में धारा प्रवाहित करने के लिए या प्रवाहित धारा को बनाए रखने के लिए किया गया कार्य। इसका मात्रक जूल है, क्लियर है ना सर, ये मात्रक लिख देता हूँ। अब इस कार्य की अगर आपसे मान लो कोई कैलकुलेशन कराता है तो जरूरी तो है नहीं कि वो विभवांतर, धारा और समय दे, विभवांतर और प्रतिरोध भी हो सकता है, धारा और प्रतिरोध भी हो सकता है। तो स्वाभाविक है इस से अन्य रूप बनाए जा सकते हैं। कैसे? क्योंकि अगर मैं V को हटा के यह लिखूं, क्योंकि V बराबर I R, V की जगह आप I R लिख दो तो विद्युत ऊर्जा का सेकंड शेप आ जाएगा आई स्क्वायर आर टी। यह भी वही विद्युत ऊर्जा ही है, ये उसी का दूसरा रूप है।
अब आपको आई की फॉर्म में मिल गया, वी की फॉर्म में मिल गया, ये आई की फॉर्म में, ये वी की फॉर्म में है ना। अब केवल आपको चाहिए कि वी और आर ही आवे, आई नहीं आए, तो सब आई को गायब कर दो, आई बराबर वी अपॉन आर. आई की जगह आप वी अपॉन आर रखोगे तो वी स्क्वायर अपॉन आर, तो ये आ जाएगा, एक और नया शेप आ जाएगा, तो W is equal to V square upon R into T. Clear सब? तो कहने का मतलब विद्युत ऊर्जा थर्ड है ना, विद्युत ऊर्जा के अब आप सीधा सीधा या तो W बराबर वी आई टी से कैलकुलेट कर लो, या फिर आप समझ लो तीन रूप ऐसा समझ लो, है ना। अब विद्युत ऊर्जा और ऊर्जा दोनों एक ही चीज है, मापक इसका जूल ही है, लेकिन यहां पर सर्किट में या सप्लाई के समय जब आप जूल का परिभाषा देते हो तो अलग हो जाती है। कैसे साहब? देखो, यदि V बराबर एक वोल्ट व I बराबर एक एम्पियर तथा T बराबर एक सेकेंड, V का मान आपने एक वोल्ट रख दिया, I का मान आपने एक एम्पियर रख दिया, T का मान एक सेकेंड रख दिया, तो सब फर्स्ट से फर्स्ट से W is equal to one into one into one is equal to one joule, यानी एक वोल्ट विभवांतर पर एक एम्पियर धारा एक सेकंड तक प्रवाहित की जाए तो स्रोत द्वारा किए गए कार्य को एक जूल कहते हैं, है ना। तो कहने का मतलब बड़ा अंतर आता है। इससे थोड़ा सा इसमें डेप्थ ले लेता हूं हल्की सी। आप इलेवेंथ को याद करो, है ना, वहां आपने कार्य का मात्रक जूल बोला, तो वहां आप कहते थे यदि एक न्यूटन बल वस्तु को एक मीटर विस्थापित कर दे तो बल द्वारा किए गए कार्य को एक जूल कहते हैं। यह मैकेनिकल यांत्रिकी में, और आज आप उसी चीज को पढ़ रहे हो विद्युत ऊर्जा में। यहां पे कह रहे हो एक वोल्ट विभवांतर पर एक एम्पियर धारा एक सेकंड तक प्रवाहित की जाए तो स्रोत द्वारा किए गए कार्य को एक जूल कहते हैं। यानी वास्तव में ठीक है, विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव हम पढ़ रहे हैं, लेकिन वास्तविकता एक और है।
यह आपको यूं समझाना चाहता है कि बल द्वारा जैसे कार्य होते हैं जो आपने इलेवन में पढ़े, वही कार्य विद्युत ऊर्जा भी करती है। जो बल करता है, यहां पे सेल बैटरी कर रहे हैं। तो कहने का मतलब यह आपको यह भी समझाने का प्रयास कर रहा है कि जो मैकेनिकल में होता है उसको करने के अन्य तरीके भी हैं। यही वो चीज अपन ने स्रोत से करवा ली, क्लियर। आप पंखा जलते हो, हवा आती है, ठंडक मिलती है, ये यांत्रिक ऊर्जा। अब आपने घर में सीलिंग फैन लगा रहा है तो आप बटन दबाते हो, वही हवा आती है, वही ठंडक मिलती है। ये विद्युत ऊर्जा कन्वर्ट इनटू यांत्रिक ऊर्जा है ना। तो यहां पर ये यही बताने का प्रयास कर रहा है कि देखो वहां भी बल द्वारा है, कार्य तो कार्य है, यहां वही कार्य स्रोत द्वारा है, है ना। अगर सीजीएस यूनिट की बात करें, सीजीएस मात्रक, तो सीजीएस मात्रक वही रहेगा अर्ग। दोनों का संबंध क्लियर है, एक जूल बराबर टेन की पावर सेवन अर्ग। अब एक बात को ध्यान से सुनना है ना, या विशेष रूप से मैं इसको इंपॉर्टेंट लिख देता हूं, पेन भी चेंज करता हूं और ये ध्यान भी रखने है, है ना। विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक, commercial unit of electric energy, व्यावसायिक मात्रक, तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक होता है बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट, है ना। इससे आप बी ओ टी यू बोल सकते हैं या बी टी यू बोल सकते हैं। इसे आप किलोवाट घंटा भी बोल सकते हैं और इसे ही आप जब मीटर से बिजली का बिल आता है तो क्या कहते हैं, यूनिट। तो साहब है तो वो बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट। तो आपसे पूछा जाएगा, एक नंबर का छोटा सा क्वेश्चन है कि साहब विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक बताइए, तो आप अगर फुल पूछे फुल फ्लैश तो board of trade unit, in short अपन कहते हैं बोटू या बीटीयू, उसका दूसरा नाम किलोवाट घंटा भी है और तीसरा नाम उसको सिंपल ही हम यूनिट भी बोल देते हैं। हमारे बिजली का बिल इसी फॉर्म में आता है। कुछ भी बोलो सब, चाहे आप बोलो एक बीटीयू बोलो, चाहे आप बोलो एक बीओटीयू बोलो, चाहे आप बोलो एक किलो वाट घंटा, चाहे बोलो एक यूनिट, सभी बराबर हैं। और ये सब किसके बराबर हैं? ये सब हैं जिसके बराबर, वो यहां लिख देता हूं 3.6 इंटू टेन के पावर 6 जूल के। दोबारा ध्यान से समझ लेना, यह स्पेस लिमिटेड थी मेरे पास, लेकिन ये भी पूछ लेते हैं, ट्वेल्थ क्लास में पूछा गया है वन किलो वाट आवर किसके बराबर होता है, तो मैंने आपको दिखा दिया वन किलो वाट आवर किसके बराबर लिखोगे आप, 3.6 इंटू टेन की पावर सिक्स। या आप सोचते वन बीटीयू बराबर, वन बीटीयू का मतलब वही 3.6 इंटू टेन की पावर सिक्स जूल के बराबर। तो सब आपको ये बात समझ में आनी चाहिए। स्पेस कम थी इससे मैं बस तुरंत समझा देता हूं। ये व्यवसायिक मात्रा के, इसको बोलने में इसके खूब सारे नाम है, सब एक ही है। एक बोटू कहो, एक बीटीयू कहो, एक किलोवाट घंटा कहो, एक यूनिट कहो, ये कितने जूल के बराबर होता है? 3.6 इंटू टेन की पावर सिक्स जूल के बराबर होता है। अब सब अपन तो क्या पढ़ने निकले, विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव। तो साहब अब उस ओर चलते हैं अपन। पहले यहीं इसको बोर्ड को ठहराए रखता हूं मैं। जब हम किसी चालक को, परिपथ को ऊर्जा देते हैं या आपके दो विभवांतर आरोपित करते हैं, तो चालक के अंदर इलेक्ट्रॉन एक से दूसरे सिरे की ओर प्रवाहित होता है। जैसा इस चैप्टर के शुरू में आपको मैकेनिज्म समझाया गया था कि धारा कैसे बहती है। तो जैसे आप विभवांतर आरोपित करते हो या चालक को ऊर्जा देते हो, देखो विभवांतर आरोपित करना, विद्युत क्षेत्र आरोपित करना, बैटरी लगाना और ऊर्जा देना, ये चारों बातें एक ही है, है ना, इनमें भेद नहीं है, बस कब क्या बोल दें उस हिसाब से। तो जब हम चालक के सिरों पर विभवांतर आरोपित करते हैं तो चालक में इलेक्ट्रॉन एक से दूसरे सिरे की ओर गमन करता है। ये इलेक्ट्रॉन धनायनों से भी टकराता है और अन्य इलेक्ट्रॉन से भी टकराता है। इस टक्कर से ये अर्जित गति ऊर्जा को खो देता है। ये अर्जित गति ऊर्जा उष्मीय ऊर्जा के रूप में प्रकट होती है चालक से, फलस्वरूप चालक गर्म हो जाता है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन जो धनायनों से टकरा रहे हैं वो अपनी काइनेटिक एनर्जी को खोते हैं और यह गति ऊर्जा किसमें रूपांतरित हो जाती है? उष्मीय ऊर्जा के रूप में। फलस्वरूप चालक गर्म हो जाता है। यदि उत्सर्जित ऊष्मीय ऊर्जा का मान बहुत अधिक हो तो ये ऊर्जा प्रकाश के रूप में प्रकट होगी। जैसे आग लगती है, है ना, आग लगती है तो ठीक है, ऊष्मीय ऊर्जा भी है और प्रकाश भी है, है ना। तो अगर ऊष्मीय ऊर्जा का मान अधिक हो तो स्वाभाविक है फिर प्रकाश का भी उत्सर्जन होता है, या ये ऊर्जा प्रकाश के रूप में भी प्रकट हो सकती है। इसी को कहते हैं विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव, जो मैंने स्टेटमेंट बोला। बल्ब है, हीटर है, गीजर है, कपड़ों पे प्रेस करने वाली आयरन है, चाय बनाने वाली केटली है, और भी जहां बिजली से आप प्रकाश प्राप्त करते हो या बिजली से आप गर्मी प्राप्त करते हो, वो सभी संयंत्र विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित संयंत्र हैं। अब सब आपको यही चीज मैथमेटिकली प्रूव करनी है, अश्योर करना है कि वास्तव में धारा के प्रवाह से ऊष्मा का उत्पादन होगा ही। इस अश्योरेंस के लिए हम जूल के नियम का इस्तेमाल करते हैं, है ना। अब साहब ये आपको प्रूव करके दिखाना है कि वहां जो कहा जा रहा है वो सही है। तो साहब जूल के नियम से, है ना, जूल के नियम से W बराबर JH, यानी J is equal to W upon H। J यहां पर ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक है। ध्यान से सुनेंगे आप इस बात को। What is J? J यहां पर ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक है, जो ऊष्मीय ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में और यांत्रिक ऊर्जा का ऊष्मीय ऊर्जा में रूपांतरण कर देता है या उसके द्वारा कर देते हैं, है ना। दोबारा एक बार समझा देता हूं। जे यहां पर ऊष्मा का यांत्रिक तुल्यांक है, ये कोई कांस्टेंट नहीं है, ये एक रूपांतरण गुणांक है जो कार्य को ऊष्मा में और ऊष्मा को कार्य में रूपांतरण करने के काम आता है, ना साहब। अब क्लियर होगी बात। जे की एग्जैक्ट वैल्यू देखें तो 4.18 और अपन जो राउंड फिगर लिखते हैं वो 4.2 लिख देते हैं। मात्रक यहां से दिखी जाएगा आपको जूल प्रति कैलोरी, है ना साहब।
ये जूल प्रति कैलोरी। तो सब ये तो इंट्रोड्यूस कर दिया जूल का नियम जो इलेवेंथ में थोड़े बहुत में पढ़ा था। अतः धारा के प्रवाह से उत्पन्न ऊष्मा, अब अपन आगे मेन बात पर, ये प्रूव होते ही फिर आपको हीटर गीजर की मैकेनिज्म समझ में आ जाएगी। तो सब धारा के प्रवाह से उत्पन्न ऊष्मा H is equal to W upon J। विद्युत ऊर्जा आपने दो तीन रूपों में ले रखी है। ये देखो, ये भी एक रूप है, ये भी एक रूप है, ये भी एक रूप है, है ना। आप कोई सा भी रूप उठा सकते हो, उसमें कोई बाउंड्री नहीं है, है ना। मैं सेकंड वाला उठा लेता हूं, ये वाला, है ना। तो सब W का मान रख दें, ये सब W का मान मैंने रख दिया I square R T, J की वैल्यू 4.18 है ना, यानी H is equal to एक में 4 पॉइंट इसका भाग देंगे तो ये 0.239 आएगा आई स्क्वायर आर टी, यानी सीधे सीधे H is proportional to I square R T। अब सब मुझे कहने की कोई आवश्यकता नहीं है, अब आप भी समझते हैं कि अगर धारा का प्रवाह होगा तो उष्मा के उत्पन्न होने से कोई भी नहीं रोक सकता, है ना। तो सब अब क्लियर है। अब उत्पन्न उष्मा नंबर वन धारा के वर्ग के समानुपाती होती है, नंबर टू उत्पन्न उष्मा प्रतिरोध के समानुपाती होती है, नंबर थ्री धारा कितने समय तक प्रवाहित की गई उसके अनुक्रमानुपाती होती है। तो कहने का मतलब अब आपको मेरे को बल्ब क्या है, हीटर क्या है, गीजर क्या है, कैसे पानी गर्म हो जाता है, अब समझाने की जरूरत नहीं है। बस अब आप समझ लो कि साहब अगर आप इलेक्ट्रिक सप्लाई वायर में करोगे तो हीट जनरेट होगी ही। यही विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव है। और उसी के उदाहरण है जहां पे हीट बहुत ज्यादा जनरेट होती है, वो हीटर गीजर वगैरह ये तो हीटर गीजर वगैरह से हम पानी को गर्म करते हैं, उनका यूज अलग तरीके से करते हैं, वो भी हमारे प्रॉफिट में यूज करते हैं। ऐसा तो है नहीं कि उनसे हमें कोई लॉस हो रहा है, ठीक है सर। तो लॉस नहीं हो रहा, वो भी हमारा एक प्रॉफिट ऑफ इंटरेस्ट ही है, ठीक है सर। तो ये सब आपके सामने विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव क्लियर हो गया है ना सर। अब आ जाइए सब इसी का एक टॉपिक और है। अब आ जाइए विद्युत शक्ति, है ना, इलेक्ट्रिक पावर, विद्युत शक्ति, है ना। इसको भी पी से ही डिनोट करते हैं, विद्युत शक्ति, है ना, पी से ही डिनोट करेंगे इससे। इसकी डेफिनेशन पर थोड़ा सा फोकस होना, थोड़ी सी काम की चीज इसकी डेफिनेशन में मिलेगी।
दो तरह से मैं आपको इसकी परिभाषा एक ही लाइन में दे रहा हूं। विद्युत ऊर्जा की दर या विद्युत ऊर्जा क्षय की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं। विद्युत ऊर्जा की दर या विद्युत ऊर्जा क्षय की दर को शक्ति कहते हैं। अब इसका मतलब अभी मैं आपको समझाऊंगा दोबारा बोल के, है ना। तो सब P is equal to W upon T। अब क्योंकि W तो आपके पास तीन रूपों में, आप W को VIT भी लिख रहे हैं, W को I square R T भी लिख सकते हैं विद्युत ऊर्जा को, और V square upon R into T भी लिख सकते हैं। सभी रखो इसमें, इसलिए P के भी तीन फॉर्मूले यानी विद्युत शक्ति के भी तीन फॉर्मूले हैं, सब में से T हटा दो। विद्युत शक्ति का फॉर्मूला V इंटू आई, प्रत्यावर्ती धारा पढ़ेंगे काम आएगा, पार्ट वन का लास्ट चैप्टर। इसमें देखो आई स्क्वायर आर, इसमें से भी टी गायब करो तो वी स्क्वायर अपॉन आर है ना। मैंने आपको बता दिया प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर में ये फॉर्मूले काम आए, ये विद्युत शक्ति के फॉर्मूले हैं, है ना। मेरे को अभी परिभाषा वाली बात समझाना बाकी, आप उसका टेंशन न लें। विद्युत शक्ति का मात्रक वाट ही है, है ना। यहां पर भी आप वाट ही लिख सकते हैं, ठीक है ना। वाट की परिभाषा में फर्क आ जाएगा, जैसे V और I से दें आप, तो जैसे यदि V बराबर एक वोल्ट, I बराबर एक एम्पियर, तो P is equal to one into one is equal to one watt, यानी एक वोल्ट विभवांतर पर एक एम्पियर धारा प्रवाहित करने के लिए एक समय एक सेकंड तक प्रवाहित करने में किए गए कार्य की दर को एक वाट कहते हैं। चीज वही है, शक्ति है, विद्युत शक्ति है। अन्य मात्रक की बात करें तो अन्य मात्रक में तो हॉर्स पावर भी है, एक हॉर्स पावर 746 वाट, ये पावर का मात्रक है। मेगावाट भी है, जैसे अपन बिजली जनरेट करने वाले जनित्र की देखें, जैसा फला थर्मल पावर 22 मेगावाट बिजली पैदा करता है, तो मेगावाट का मतलब 10 की पावर 6 वाट, ये भी शक्ति का ही मात्रक।
जो छोटे बिजली उत्पादन संयंत्र हैं वहां किलोवाट होती है, तो वहां अपन कहते हैं किलोवाट मात्रक का यूज करते हैं टेन की पावर थ्री वाट। तो कहने का मतलब एसआई मात्रक तो वाट है, अन्य प्रचलित मात्रक में आप हॉर्स पावर कह दो जो 746 वाट है, पहले से पड़ा हुआ है आपका, मेगावाट टेन की पावर सिक्स वाट, किलोवाट टेन की पावर थ्री वाट। यह विद्युत शक्ति। अब सब मैं वापस परिभाषा की तरफ आऊंगा और मैं अब आपको कुछ बात समझाता हूं, है ना। ये बातें सब अपन छोटी-छोटी और इंपॉर्टेंट में डालें। पहली बात, जैसे आप कोई बल्ब लेने जाते हो बाजार में, या कोई भी मिक्सी लेने जाते हो, टीवी लेने जाते हो, कूलर लेने जाते हो, पंखा लेने जाते हो, इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक, अपन स्पेशली इलेक्ट्रिक पे फोकस हो जाए, नहीं तो फिर क्या होता है कई बार फील्ड को जैसे अपन डाइवर्सिफाइड करते हैं यानी फैलाते हैं, तो जो हमें मूल चीज समझनी है हम उससे भी भटक चुकते हैं। तो अपन तो इलेक्ट्रिक सर्किट पे देख लें, यानी जैसे पंखा है, लैंप है या बल्ब है, कूलर है, मिक्सी है, ये इलेक्ट्रिक सर्किट है। तो जब आप किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट को लेने जाओगे तो उस पर दो चीजें लिखी मिलेंगी। जैसे मैं 100 वाट का बल्ब लेने जाऊं तो 100 वाट के बल्ब पर ये दो चीजें लिखी रहेंगी, 220 वोल्ट, 100 वाट। ये दो चीजें आपको आटा चक्की पे भी के डब्बे पे भी लिखी मिलेगी। अब उसका वाट अलग होगा, 1000 वाट लिखा हो सकता है। मैं तो 100 वाट के बल्ब का बता रहा हूं, है ना, कि 220-100। मिक्सी, अब मिक्सी 500 वाट की हो सकती है तो 500 भी लिखा हो सकता है। इसका क्या अर्थ है? इसका अर्थ है जैसे आप बल्ब लेके आए थे ना, तो ये जो लिखा हुआ है इसका अर्थ है कि इस बल्ब का उपयोग अगर आप 220 वोल्ट पर करेंगे, बिल्कुल क्लियर है, किस पे यूज करना है इसका, 220 वोल्ट पर इसका यूज करेंगे तो इस बल्ब का एक घंटे में खर्चा 100 वाट आएगा। इस बल्ब का एक घंटे में जो खर्चा है वो कितना आएगा, 100 वाट। यानी आपने इस बल्ब को अगर 10 घंटे चला दिया तो ये 1000 वाट खा जाएगा, है ना? क्लियर? अगर इस बल्ब को आप 10 घंटे चलाते हो तो, है ना? तो कहने का मतलब किसी बल्ब पर यह अंकित है 220 वोल्ट 100 वाट, तो इसका मतलब यह हुआ कि यह बल्ब अगर 220 वोल्ट पर चला, क्लियर, तो 100 वाट शक्ति का क्षय करेगा, है ना, प्रति घंटे। और अगर जूल में बोले तो 100 जूल प्रति सेकंड, 100 जूल प्रति सेकंड ऊर्जा का व्यय करेगा, उसका खर्चा करेगा। क्लियर साहब, है ना? अब देखो साहब, इसके दो मतलब हैं, यहां पे ध्यान से समझना है। मैं अब आपको अपनी परिभाषा पे ले जा रहा हूं, वापस वहीं आऊंगा, है ना। हम जैसे मान लो मिक्सी लेने गए, ठीक है, ध्यान से समझेंगे आप। मिक्सी, अब मिक्सी वाले ने आपके सामने मिक्सी रख दी साहब, ये 300 वाट की मिक्सी है, ये 500 वाट की मिक्सी है, ये 1000 वाट की मिक्सी है, ये रख दिया साहब आपके सामने, है ना। ठीक है, जिसमें वाट ज्यादा लिखें वो पावरफुल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जिसमें कम लिखें वो वीक है, कंपैरेटिवली कोई दो राय नहीं है, है ना। तो विद्युत ऊर्जा की दर को शक्ति कहते हैं। 100 वाट लिखने का मतलब पावरफुल। अब इसका दूसरा अर्थ समझिए। इसका दूसरा अर्थ है कि इस मिक्सी को अगर आपने एक घंटे चलाया, इस मिक्सी को अगर आपने एक घंटे चलाया तो यह 100 वाट विद्युत का व्यय करेगी। तो दोनों अर्थ समझिए। मिक्सी पावरफुल है नो डाउट, लेकिन इसी के पीछे दूसरी चीज भी है कि इस मिक्सी को अगर आपने एक घंटे चलाया तो एक घंटे चलाने पर यह 100 वाट बिजली का खर्चा करेगी। समझ में आती है बात? तो मैंने इसीलिए कहा विद्युत ऊर्जा की दर या विद्युत ऊर्जा क्षय की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं। यानी 100 वाट का बल्ब है, इसके दो अर्थ हैं। दो अर्थ में, हाँ भाई 40 वाट का बल्ब भी होता है, 60 वाट का भी होता है, 100 वाट का भी है। तो ये तो समझ में आ गया कि साहब इस चमक तो ज्यादा देगा, 100 वाट का है, शक्ति ज्यादा ना। लेकिन इसके पीछे एक और अर्थ छुपा है कि एक घंटे चलाओगे तो कितनी बिजली खा जाएगा, 100 वाट बिजली खा जाएगा एक घंटे में।
तो एक ही चीज के दो अर्थ हैं और एक ही चीज के, ये एक ही फॉर्मूले के भी दो अर्थ हैं। अब ये जो फॉर्मूले हैं ये पावर का फॉर्मूला भी है और पावर लॉस का फॉर्मूला भी यही है। बड़ी मजेदार चीज है। पावर कैलकुलेट करोगे तो भी इसी से करना और लॉस ऑफ पावर कैलकुलेट करोगे तो भी इसी से करना, दोनों का कॉमन फॉर्मूला है ये, है ना। मैं बस लास्ट में एक बार और समझा देता हूं। क्या मिक्सी लेने गए, मिक्सी तीन प्रेजेंट की हमारे सामने, हमें प्याज लहसुन ही पीसना है बाय द वे, तो इसमें क्या बुराई है, कोई दिक्कत थोड़ी है। आप जिनको पीसे वो सॉफ्ट है, 300 वाट की ले लो ना भाई, लेकिन शॉपकीपर आपके सामने ये भी रखेगा, उसका तो काम है, है ना। अब ये तो साफ दिख रहा आपको कि 300 वाट वीक है, कम शक्तिशाली है, नो डाउट। 1000 वाट पावरफुल है, नो डाउट, साफ दिखता है। लेकिन इसके पीछे का एक अर्थ हो समझो कि इस मिक्सी को आप एक घंटे चलाओगे तो 1000 वाट बिजली का खर्चा देगी, और इस मिक्सी को आप एक घंटे चलाओगे तो 300 वाट का ही खर्चा देगी। तो एक ही चीज के पीछे दो बातें छुपी हैं। 1000 वाट अच्छा है, शानदार है, पावरफुल है, लेकिन उसको जलाएँगे तो वो एक घंटे में 1000 वाट का ही खर्चा देगी। 300 वाट वीक है, एक घंटे जलाएँगे तो 300 वाट वे विद्युत शक्ति का व्यय होगा। क्लियर सब? तो कहने का मतलब आपकी सोच समझ है कि अगर आपको मसाले गीले वाले पीसने हैं, कमजोर पीसने हैं, तो फिर आप यही लाओ, क्योंकि ये ला के फिर एक बिजली का बिल भी बढ़ सकता है। तो वो मैंने आपको समझा, परिभाषा आप क्लियर होगी, विद्युत ऊर्जा की दर या विद्युत ऊर्जा क्षय की दर को विद्युत शक्ति कहते हैं। दोनों चीजें एक में फॉर्मूले कॉमन है। अगली बात, अगली बात P is equal to V square upon R। जहाँ तक हम घरों की बात करें या यूँ कहते हैं ऑल ओवर सब जगह सप्लाई समांतर क्रम में होती है, और सप्लाई समांतर क्रम में है तो विभवांतर एक समान होगा। समांतर क्रम में विभवांतर सदैव समान होता है, इसलिए power and loss of power दोनों किसके प्रोपोर्शनल है? प्रतिरोध के, व्युत्क्रमानुपाती है, है ना। तो सब हीटर है, गीजर है, इनमें आप पावर लॉस ज्यादा चाहते हो, ये ध्यान रखना, पावर लॉस ज्यादा चाहने के लिए प्रतिरोध बहुत ज्यादा नहीं होना चाहिए। अगर प्रतिरोध बहुत ज्यादा है तो पावर लॉस कम हो जाएगा। भाई आपको हीटर में, गीजर में तो पावर लॉस चाहिए ना, आप तो पानी गर्म करके नहाना चाहते हो, हीटर में आप रोटी बनाना चाहते हो, चाय बनाना चाहते हो, तो आपको तो पावर लॉस ज्यादा मिलनी चाहिए। आप तो यही चाहोगे। अच्छा हीटर कौन? जो ज्यादा आपको ऊर्जा दे, उष्मा दे। अच्छा गीजर कौन? जो जल्दी पानी को गर्म कर दे। तो आप जल्दी चाहते हो तो ज्यादा उष्मा चाहिए। तो सब घरेलू जो सप्लाई होती है वो समांतर क्रम में होती है और समांतर क्रम में विभवांतर नियत होता है। तो पावर लॉस और पावर इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू यानी व्युत्क्रमानुपाती और प्रतिरोध के, और ये व्युत्क्रमानुपाती है प्रतिरोध के, तो इसका मतलब ये हुआ हीटर, गीजर आदि इत्यादि का प्रतिरोध एक सीमा से अधिक नहीं हो सकता, क्योंकि ये बहुत अधिक हो जाएगा तो पावर लॉस डाउन हो जाएगी। वैसे भी समझ लो आप, ऐसे समझ लो आई बराबर वी अपॉन आर, अगर रेजिस्टेंस ज्यादा कर दोगे तो धारा कम हो जाएगी, धारा कम हो जाएगी तो शक्ति का क्षय वैसे ही कम हो जाएगा, या धारा कम हो जाएगी तो उष्मीय ऊर्जा वैसे ही कम हो जाएगी। मैंने लिखी तो है उष्मा, ये लिख रखी है आपके, अगर धारा कम कर दी तो उष्मा को, तो ऐसे समझ लो, क्लियर होगी बात। अब अगली बात, तीसरी बात, तीसरी बात में है कि सब ये पावर सप्लाई का कैलकुलेशन भी करना होता है। घरों में जैसे अपना बिल वगैरह आता है, इनकी कैलकुलेशन कैसे करते हैं, तो मैं आपको छोटे से मैं समझाता हूं। ये कैलकुलेशन यूनिट यानी किलोवाट घंटा में की जाती है। अगर वी विभवांतर पर या वी वोल्ट विभवांतर पर आई एम्पियर धारा टी घंटे तक प्रवाहित हो, वो ध्यान से समझना साहब मेरी बात को, मैं कह रहा हूं जो अपने घर में बिजली का बिल आता है उसको किलोवाट घंटा मतलब यूनिट में कैलकुलेट करते हैं। अब कैलकुलेशन कैसे होती है उसको समझो। यदि वी वोल्ट विभवांतर पर आई एम्पियर धारा स्मॉल टी घंटे तक प्रवाहित हो तो पावर आप कहेंगे वी आई, वी आई तो हो गया वाट और इंटू टी ये हो गया घंटा, है ना, यानी P बराबर वी आई टी, ये हुआ वाट इंटू आवर। जबकि विद्युत खर्च की कैलकुलेशन होती है किलोवाट घंटे में, तो किलोवाट घंटे में बदलने के लिए आप थाउजेंड से डिवीजन करो और थाउजेंड का मल्टीप्लाई करो। थाउजेंड को क्या कहते हैं, किलो, फिर वाट इंटू आवर। तो सब विद्युत खर्च की जो गणना है वह किलोवाट घंटे में की जाती है और किलोवाट घंटे के लिए ये वी वोल्ट है, आई धारा है और टी घंटों की संख्या है, है? तो ये वाट इंटू घंटा होता है, फिर आपको थाउजेंड का भाग देना पड़ेगा क्योंकि कैलकुलेशन तो किलोवाट घंटे में करते हैं और किलोवाट घंटे को यूनिट कहते हैं जिसमें बिल आता है, है ना। इसी में सब अब अंतिम बात, ये सब समझ में आएगी, ये मैंने अलग से समझाई दिया आपको, परिभाषा को विशेष रूप से ध्यान रखना। मैं एक बार और बता देता हूं, पावर का फॉर्मूला भी यही, पावर का लॉस का फॉर्मूला भी यही है, ठीक है। अब शक्ति का संयोजन है ना, इसमें शक्ति का संयोजन, ठीक है ना, दो तरीके से आप कर सकते हो। अगर श्रेणी क्रम में उपकरण जुड़े हैं तो तुल्य शक्ति प्रत्येक उपकरण पर शक्ति के क्षय के व्युत्क्रम के योग के बराबर होगी। अगर हीटर, गीजर, फला डिका ये सब आपने श्रेणी क्रम में जोड़ रखे हैं तो तुल्य शक्ति का व्युत्क्रम प्रत्येक उपकरण पर शक्ति के क्षय के व्युत्क्रम के योग के बराबर होगा। बी, अगर आपने इनको समांतर क्रम में जोड़ रखा है तो तुल्य शक्ति प्रत्येक पर शक्ति के क्षय के योग के बराबर। अब आप समझ लो, जैसे घर में आपके 100-100 वाट के पांच पंखे लग रहे हैं तो कितना वाट हो गया? 500 वाट। क्यों हो गया साहब? क्योंकि ये घर में कौन से क्रम में लग रहे हैं? समांतर क्रम में। इसके अलावा 50-50 वोट, वोट, वाट के दो बल्ब लग रहे हैं, 50 इंटू टू कितना हो गया? 100, 500 एक 600 वाट का खर्चा, क्योंकि वो भी कौन से क्रम में जुड़े? समांतर क्रम में। 500 वाट की मिक्सी है, 500 वाट का कूलर है, 1000 वाट का हीटर है, तो 500 वाट की मिक्सी, 500 वाट का कूलर, 1000 वाट का आपके हीटर, तो आपका टोटल जो आ रहा है एक घंटे में 500 वाट तो पांच बल्बों का खर्चा आ रहा है, सो 500 वाट पांच पंखों का जो भी मैंने बोला होगा, 100 वाट दो बल्बों का खर्चा आ रहा है, 600, और ये हजार और हजार दो हजार, छब्बीस सौ वाट का खर्चा आ रहा है प्रति घंटे, प्रति घंटे।
क्लियर साहब? क्यों? क्योंकि ये सब किसमें जो है समांतर क्रम में, समांतर क्रम में डायरेक्ट जोड़ दिए, देखो 500 प्लस 600 P1 plus P2 ले, ठीक है। तो ये विद्युत शक्ति। अब इस पे एक छोटा सा एक न्यूमेरिकल में विशेष तौर से इसलिए करा रहा हूं कि आपको ये समझ में आए कि ये जो विद्युत की सप्लाई होती है जो अपने घरों में आ रही है, है ना, इस सप्लाई में क्या ये इतना आसान है? इस सप्लाई में क्या खर्चा आता है? तो सब उस खर्चे का एक एनालिसिस समझा रहा हूं कि सब कितना खर्चा आता होगा और ये किसको सहन करना पड़ता होगा। तो सब एक छोटे से क्वेश्चन के जरिए मैं आपको एक तो ये समझाऊंगा कि सब ये जो सप्लाइयां होती हैं हमारे घरों को भेजी जाती हैं, ये सप्लाइयां गवर्नमेंट को कितनी कॉस्टली पड़ती हैं, एक तो ये समझाऊंगा। एक ये समझाऊंगा कि हम यूं सोचते हैं कि साहब ये सप्लाई जो हाई वोल्टेज पे करते हैं, आपने देखा होगा ना 32 केवी का वायर जा रहा है, 11 केवी का वायर जा रहा है, 44 केवी का वायर जा रहा है, 132 केवी का वायर जा रहा है, इतने हाई वोल्टेज पर सप्लाई क्यों देते हैं? तो दो बातों के जवाब, हाई वोल्टेज पर सप्लाई क्यों देते हैं, एक जवाब, एक प्रश्न तो ये है। एक प्रश्न है क्या हमारे घरों में बिजली भेजना बहुत आसान है? तो सब क्वेश्चन छोटा सा है, है ना। ये क्वेश्चन ये कह रहा है 4.4 किलोवाट शक्ति का संचरण 10 ओम प्रतिरोध वाली लाइन से करना है। अब आपको 4.4 किलोवाट शक्ति भेजनी है, जिस लाइन से आप भेजोगे उसका प्रतिरोध 10 ओम है। अब ये कह रहा है इसको 44,000 वोल्ट से भेजो। नंबर टू कह रहा है 220 वोल्ट वाली लाइन से भेजो। दोनों में बताओ शक्ति का क्षय कितना होगा और विभव का पतन कितना होगा। बड़ा मजेदार छोटा सा सवाल है, ज्ञान वाली बात है। आपको जो पावर सप्लाई करनी है ये 4.4 किलोवाट, किलो का मतलब थाउजेंड है, तो साहब 4.4 को आप थाउजेंड से गुणा करेंगे तो आ गया 4400 वाट। जिस लाइन से भेजेंगे उस लाइन का प्रतिरोध 10 ओम। अब इसने दो ऑप्शन दिए हैं, मैं कोशिश करूंगा कि दोनों ऑप्शन में एक ही पेज पर बात बैठ जाए, कोशिश करते हैं अपन, है ना। अगर एक पेज पे बैठ जाएगी तो बेटर है। पहला ऑप्शन है कि ये सप्लाई आप कितने विभवांतर पर दें, चौवालीस हजार वोल्ट पर दें, ठीक है साहब, ये सप्लाई चौवालीस हजार वोल्ट पर दें, क्लियर। अब चौवालीस हजार वोल्ट पर इस शक्ति का संचरण करना है, ये रहा चौवालीस सौ वोल्ट। अब ये संचरण किससे करते हैं? धारा से। भाई आपके सभी घर हैं, आपका घर भी आपने जब घर बनाया होगा तो बिजली विभाग में एक फाइल लगाई होगी, तो वहां डिमांड की होगी ना, मैं दो किलो वाट का कनेक्शन दो, पांच किलो वाट का दो, कि एक किलो वाट का दो, तो हम एक फाइल लगाते हैं, उसमें रिक्वायरमेंट बताते हैं। तो ये शक्ति गवर्नमेंट तार के द्वारा धारा से भेजती है। तो साहब कितनी धारा की जरूरत पड़ेगी? आई बराबर P अपॉन वी। पी के तीन फॉर्मूले, P बराबर V into आई भी पहला फॉर्मूला। P कितना, कितनी पावर भेजनी है? चौवालीस सौ। कितने वोल्ट पर भेजने की चल रही है बात? हाई वोल्टेज पर चौवालीस हजार। कितनी धारा भेजनी पड़ेगी? पॉइंट वन एम्पियर, इतनी धारा भेजनी पड़ेगी, ठीक है सब। पॉइंट वन। अब देखो लॉस ऑफ पावर, कितनी पावर का लॉस हुआ, तो आई स्क्वायर आर से निकाल लें, है ना, I square point one into point one, है ना, पावर लॉस निकाल रहे हैं अपन, आई स्क्वायर आर. देखो धारा तो ये ना चौवालीस, ठीक है, है ना, चौवालीस वोल्ट। अब इनटू कैपिटल आर, आर कितना दस, मात्र कितना लॉस हुआ साहब? मात्र लॉस हुआ पॉइंट वन वाट का। तो हाई वोल्टेज पर आपने सप्लाई दी, कितने वोल्टेज पर? हाई वोल्टेज पर। देखो सब ध्यान से, इतने हाई वोल्ट, तो लॉस कितना हो गया? छोटा सा, नेग्लिजिबल, ये कोई लॉस ही नहीं। दूसरा पूछा विभव का पतन, drop of voltage, V loss I into R, I कितना पॉइंट वन, आर कितना दस, मात्र कितने वोल्ट का लॉस हुआ? एक वोल्ट। यानी आपने सप्लाई चौवालीस हजार वोल्ट पर भेजी है, वहां पर पहुंचते पहुंचते ये तियालीस हजार नौ सौ निन्यानवे वोल्ट रह जाएंगे, एक वोल्ट का लॉस हो जाएगा। तो चौवालीस हजार वोल्ट तो तियालीस हजार नौ सौ निन्यानवे वोल्ट रह गए, ये कोई नेग्लिजिबल है। तो कहने का मतलब अगर इस पावर को भेजने के लिए हमने हाई वोल्ट का इस्तेमाल किया हाई वोल्ट का इस्तेमाल किया तो लॉस ऑफ पावर नेग्लिजिबल है, 0.1 वाट, और विभव का पतन भी न के बराबर है, कोई ट्रांसफार्मर लगाने की भी जरूरत बीच में नहीं पड़ेगी। दूसरा ऑप्शन है ना, दूसरा ऑप्शन दिया गया है कि भाई यही सप्लाई आप 220 वोल्ट यानी कम वोल्ट पर भेजो। देखा, यही सप्लाई किस पे भेजनी है? 220 पे। किससे भेजते हैं? धारा से। देखा कितनी धारा चाहिए, आई बराबर P अपॉन V। P कितना? 4400 और ये 220 वोल्ट, ठीक है। ये सब कितने एम्पियर धारा चाहिए? 20 एम्पियर धारा चाहिए। लॉस ऑफ पावर देखें कितनी पावर का लॉस हो जाएगा, आई स्क्वायर आर यानी 20 का स्क्वायर इंटू आर, 20 का स्क्वायर यानी 400, 400 को 10 से गुणा करो 4000 वाट। वोल्टेज लॉस देखो, विभव का पतन, आई इंटू आर, आई कितना 20, आर 10, कितना 200 वोल्ट। अब आप सोचो कि आपको किसी घर को इतनी शक्ति भेजनी थी, हर घर जो आपका भी है, आपके आसपास वालों का भी है, हर घर को विद्युत शक्ति रिक्वायर है। उसके लिए हर घर को जो आरएससीबी है या आरएससीबी अपना राजस्थान का है, या जो बिजली बोर्ड है, वो ये शक्ति आपको किसके द्वारा भेजता है? धारा के द्वारा। हाई वोल्टेज पर अगर शक्ति भेजते हैं, जैसे 44,000 वोल्ट पर भेजी तो धारा का मान अत्यल्प है, तो विभव का सॉरी तो जो लॉस ऑफ पावर है वो न के बराबर रही है ना, पावर का जो लॉस है वो न के बराबर रहा, जिसको आपने देखा ये रहा। वोल्टेज का लॉस भी 44,000 वोल्ट में एक वोल्ट का लॉस न के बराबर है। इसी शक्ति को कम वोल्ट पर भेजो, 220 वोल्ट पर, तो देखो 20 एम्पियर धारा सप्लाई करनी पड़ेगी। परिणाम स्वरूप देखो कितना पावर लॉस हो गया, 4000। आपको भेजना कितना है, चौवालीस हजार, चौवालीस सौ वोल्ट, चौवालीस सौ वाट, सॉरी चौवालीस सौ वाट आपको भेजना है। 4000 का लॉस हो गया तो कितना भेजना पड़ेगा, 8400 वाट की सप्लाई भेजनी पड़ेगी, क्योंकि लो वोल्टेज पर यह लॉस बहुत ज्यादा है, ये जो हो रहा है। तो सप्लाई वहां तक तो जाएगी तभी। तो सब अपन यूं सोचते हैं कि ये जो लाइनें बिछी हुई हैं ये बिजली नहीं खाती होंगी, खाती हैं। आप सोचते होंगे किसी गांव में दो तीन चार घर हैं, वहां बिजली नहीं पहुंची, वहां बिजली पहुंचाएं कैसे, कितने लॉस होते हैं इस लाइन में जो बिजली लेकर जा रही है, इसका कैलकुलेशन करो। तो हर छोटा गांव, दो मकान वाला गांव, चार मकान वाला गांव ये कहने लगे कि हमारे बिजली चाहिए, तो उसको ये भी समझना चाहिए कि उस तक बिजली पहुंचाने में आने वाला खर्चा उसके द्वारा बिजली बरतने में प्राप्त बिल से कई गुना है, कई गुना है। तो हम यूं सोचते हैं कि साहब सप्लाई में कोई ऊर्जा की खपत नहीं होती। अरे भाई, आप जितना खाते होंगे उससे ज्यादा तो इन लाइनों में खप जाता होगा, जैसा कि कैलकुलेशन बता रही है। विभव का पतन कितना हो गया? 200 वोल्ट। 220 वोल्ट पे सप्लाई करोगे 200 वोल्ट तो चले जाएंगे, तो 20 वोल्ट बचेंगे वहां पे। बीच में आपको ट्रांसफार्मर लगाने पड़ेंगे बार बार, ट्रांसफार्मर बार बार वोल्टेज को अप करता रहेगा। तो कहने का मतलब ये विद्युत ऊर्जा और विद्युत शक्ति, ये टॉपिक अपन ने प्रतिरोध को रोक कर लिए। इसके बाद इसमें हाथों हाथ न्यूमेरिकल भी डाल दे, ज्यादा इसमें उलझने की जरूरत नहीं है। ये विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव भी क्लियर हो गया, जो अपन लेके चले थे कि धारा प्रवाह से उष्मा उत्पन्न होती है ना साहब, ये आगे सब हीटर गीजर वगैरह क्लियर हो जाना चाहिए। विद्युत शक्ति के अर्थ को समझा दिया गया है, मात्रक देख लिए गए हैं, उससे रिलेटेड बात आ गई है। विद्युत शक्ति में आपको पावर लॉस और पावर दोनों बता दिया। उच्च वाट पावर को भी दर्शाते हैं, पर यह भी समझ लेना चाहिए कि एक घंटे में खपत भी उतनी है, है ना। ये सब बल सभी जो भी अब आप इंस्ट्रूमेंट खरीद के लाते हो इलेक्ट्रिक, तो आप दोनों चीजें देखा करो। वोल्ट तो खैर 220 240 लिख रहा होगा, वाट कितना लिख रहा है वो देखा करो, उस हिसाब से आप अपने बिजली का बिल खुद कैलकुलेट कर सकते हो, है। कई रिटायर बुजुर्ग अंकल कर लेते हैं, जिनको इन बातों की नॉलेज है वो कर लेते हैं, उनको अनुमान लग जाता है कि हमारे बिजली का बिल करीबन करीबन कितना आएगा, तो वो देख लेते हैं कि फला लाइट कितने समय तक जलती है, डिका लाइट कितने हैं। ठीक है बच्चों, अगले टॉपिक से वापस नई शुरुआत। अभी चैप्टर रन कर रहा है, लंबा चलेगा, ये important exam academic point of view से ज्यादा नहीं है। इसमें बस विशेष मैंने आपको बता दिया था कि इसमें बोटू का ध्यान रखना, बोर्ड ऑफ ट्रेड यूनिट है ना, वो विशेष रूप से बता ही दिया मैंने आपको कि इसका आपको विशेष ध्यान रखना है जो आपको रखना है। ठीक है, thank you, thank you very much. फिर सब नेक्स्ट डे फिर मिलते हैं। कोई भी आपको दिक्कत आ रही हो, किसी प्रकार की समझ में प्रॉब्लम आ रही है, आपको सॉल्यूशन चाहिए, DPP चाहिए या और भी एडवांस क्वेश्चन चाहिए, तो आपसे कह रखा है मोशन लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, इसका कोई चार्ज नहीं है। Thank you, thank you very much.
आशा करता हूं हमारे टॉप एजुकेटर का यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है और सही बताऊं तो पुण्य भी मिलता है। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.